नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Parmanuveer पर। तो npcil के एग्जाम के लिए अपन mathematics की सिलेक्शन सीरीज पढ़ रहे थे, उसमें मैंने बहुत सारे टॉपिक्स आपको पढ़ा दिए हैं। आशा करता हूँ कि आप पढ़ रहे होंगे, अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, है ना। और GENERAL SCIENCE तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ, GENERAL SCIENCE के अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं ले रहा हूँ और अच्छे अच्छे वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। इसके अलावा जितने मेरे पास previous year paper available हो पाए हैं मैंने अपलोड कर रखे हैं। जो भी भाई लोग नए जुड़े हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल पर विजिट करके देखिए, मैंने अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन डाल रखी है npcil के एग्जाम से रिलेटेड। तो कुछ टॉपिक्स हमने पढ़ लिए थे, लास्ट टॉपिक हमने सरल ब्याज पढ़ा था। सरल ब्याज नहीं पढ़ा हो किसी ने तो वो जाके देख लेना, सरल ब्याज पढ़ लेना। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, पिछली क्लास में हमने सरल ब्याज पढ़ा था यानी सिंपल इंटरेस्ट पढ़ा था, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता था कि कोई राशि है, जैसे पाँच सौ रुपये मान लो, ठीक है, पाँच सौ रुपये आपके दोस्त से आपने क्या लिए, उधार लिए पाँच सौ रुपये, है ना, ठीक है। और आपके दोस्त ने कहा आपसे कि दस परसेंट की ब्याज दर लूँगा मैं, वार्षिक ब्याज दर से दस परसेंट का ब्याज इस पर लूँगा। कितने साल तक? कि भाई दो साल तक लूँगा, ठीक है। ऐसा पढ़ा था हमने। तो उसमें क्या करते थे हम कि ओनली जो ब्याज लगता था ना, ओनली इस राशि पे लगता था, ठीक है। तो उसमें क्या करते थे, जैसे देखो पहले साल, पहले साल, पहले साल कितनी ब्याज ब्याज लगा, एक बार लगा, पहले साल अपन ऐसे कर लेते थे, ठीक है। और दूसरे साल टोटल ब्याज करना है ना, पहले साल का ब्याज ये और दूसरे साल का ब्याज कैसे करते थे, दस परसेंट, दूसरे साल कितनी बार लगा, एक बार लगा, ठीक है। तो ये हो गया अपना दो साल का ब्याज, जो कितना होता था अपने पास, इस प्रकार से हम करते थे ना, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ, इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ दो आ जाएगा ना, इस प्रकार से होगा वो, है ना, इस प्रकार से करते थे ना, ठीक है। तो उस पर क्या होता था, केवल इस राशि पे ब्याज जुड़ता था। यहाँ पे देखिए इस राशि पे जुड़ रहा है, दूसरे पहले बार पहले साल इस राशि पे जुड़ रहा है, दूसरे साल भी इस राशि पे जुड़ रहा है, है ना, ठीक है। लेकिन अब इसमें क्या होगा, कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होगा, आपके कंपाउंड इंटरेस्ट में ब्याज पर ब्याज जुड़ेगा, है ना। कितनी मजे वाली बात है, ब्याज के ऊपर ब्याज जुड़ेगा। कैसे जुड़ेगा, मान लीजिए कि हाँ पाँच सौ रुपये मान लीजिए, पाँच सौ रुपये पर दो पर, दो वर्ष के लिए ब्याज अपने को निकालना है, दो वर्ष के लिए, है ना। और कितनी दर है, पाँच परसेंट की वार्षिक ब्याज दर है। अभी चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला बताऊँ, अभी थोड़ा सा समझ लो इसको, कंसेप्ट को, है ना। चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला कैसे आता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। जो आप डायरेक्ट याद करते हो ना उसको, C P C I is equal to कुछ याद करते हो ना, वो, वो, वो क्या करूँगा मैं आपको समझाऊंगा कि वो आता कैसे है आखिरकार, है ना। कंसेप्ट को अच्छी तरह से समझ लो, अच्छे से समझ लोगे तो क्वेश्चन आसानी से कर लो।
ठीक है, पाँच परसेंट की वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष के लिए पाँच सौ रुपये पर मेरे को क्या करना है, चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। तो कैसे करूँगा मैं, दो वर्ष के लिए वार्षिक ब्याज दर की है ना, तो यानी कि एक साल में एक बार ब्याज लगा। तो पहले साल में कितना ब्याज लगेगा, पहले साल में लगेगा पाँच परसेंट की ब्याज दर है, पहले साल में एक बार लगेगा, एक बार लग गया, वार्षिक ब्याज दर है ना, तो एक साल में एक बार लगेगा, ठीक है। पाँच परसेंट है तो हंड्रेड लगा दिया मैंने, है ना, ये कितना हो गया मेरे पास, पच्चीस हो गया। अब, अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है, है ना, कि जैसे एक साल कंप्लीट हुआ, यहाँ से देखिए आप, है ना, ये जीरो से एक साल और एक से दो साल, है ना। अब जैसे ही एक साल कंप्लीट हुआ, यहाँ तो तुम्हारी राशि क्या थी, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये पे ब्याज लग रहा था, है ना। जैसे ही एक साल कंप्लीट हुआ और तुम्हारी राशि अब कितनी बन गई, पच्चीस रुपये तो ये हो गए ब्याज के और पाँच सौ रुपये हो गए, टोटल राशि कितनी बन गई, पाँच सौ पच्चीस रुपये बन गई, ठीक है, है ना। पहले क्या करते थे हम कि दो साल के लिए ब्याज निकालना है तो क्या करते थे, पाँच सौ रुपये पर ब्याज निकालते थे ओनली, पहले साल भी और दूसरे साल भी, है ना। अब क्या करेंगे, अब देखिए एक जैसे एक साल हुआ पाँच सौ पच्चीस रुपये हो गए, है ना, ब्याज जुड़ गया ना एक साल का, है ना। अब क्या होगा, जो ब्याज लगेगा ना, ब्याज लगेगा अब इस राशि पे लगेगा, इस राशि पे नहीं लगेगा, अब लगेगा इस राशि पे। तो दूसरे साल में कितनी बार ब्याज लग रहा है, एक बार ब्याज लग रहा है सर, को कि, राशि कितनी है, ये है, कितनी बार लग रहा है, एक बार लग रहा है। तो अब देखो, अब देखो, अब निकालो, अब इसका ब्याज कितना बनता है, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस दो पचास और पच्चीस का पच्चीस, ठीक है। तो ये कितना हो गया, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच बटा चार, ठीक है। ये तुम्हारा अब ब्याज बन गया, ठीक है। तो ये तो तुम्हारा ब्याज बन गया, ये, ये ब्याज कितना है, ठीक है, ये तुम्हारा टोटल ब्याज बन गया ना, ठीक है। ये क्या हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया तुम्हारा, टोटल ब्याज बन गया ना। अब, अब तुम कहोगे सर कि हमने तो कुछ और ही पढ़ा था, कुछ और ही फॉर्मूला पढ़ा था कि कंपाउंड अमाउंट जो होता है यानी चक्रवृद्धि मूलधन जो होता है उसका सूत्र होता है one plus R upon hundred, है ना, और यहाँ पर पी प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन इसकी पावर एन, है ना। ये पढ़ा था, पढ़ा होगा आपने, देखा होगा ये, है ना। अब ये कैसे आता है, इस तरीके से भी आप सोल्व कर सकते हो, लेकिन इस तरीके से आपको करना नहीं। इजी क्वेश्चन होगा, मान लीजिए आपको ये दे दिया, मूलधन दे दिया, कितने वर्ष लग रहा है और दर दे दी, तुम आज आसानी से इस तरीके से भी कर सकते हो क्वेश्चन को। लेकिन तुमसे अगर कुछ थोड़ा सा हाई लेवल का पूछ लिया तो अपन थोड़ा सा इसको इस सूत्र से करेंगे, है ना। इस सूत्र से करेंगे तो ये सूत्र भी इसी कंसेप्ट से आता है, ये वाला जो कंसेप्ट है ना इसी कंसेप्ट से आता है। निकाल के बताऊँ क्या कैसे आता है ये सूत्र, अच्छा निकाल के बता देता हूँ, फिर अच्छे से समझ लेना, है ना। निकाल के बता देता हूँ, अच्छे से समझ लेना कि ये सूत्र आता है कैसे आखिरकार, है ना। आपको सवाल सोल्व इस सूत्र से करने हैं, है ना। पहले निकाल के बता देता हूँ मैं। अच्छा एक चीज़ पहले बता देता हूँ मैं कि जैसे हमने मूलधन पढ़ा था, सरल, सरल ब्याज में मूलधन पढ़ा था, तो मूलधन क्या होता था अपना, मूलधन is equal to simple interest यानी सरल ब्याज प्लस प्रिंसिपल अमाउंट यानी नहीं नहीं मिश्रधन है ना, मिश्रधन भाई सॉरी है ना, मिश्रधन, मिश्रधन यानी टोटल अमाउंट जो होता था अपना वो simple interest plus principal amount यानी मूलधन, प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन, ठीक है, मूलधन प्लस ब्याज, ऐसे पढ़ा था मिश्रधन, है ना। अब इसका मिश्रधन कैसे होगा, इसका मिश्रधन भी ऐसे ही होगा, इसमें सिंपल इंटरेस्ट की जगह पे कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाएगा प्लस प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा इसका मूलधन, ठीक है, है ना। अब देखिए ये सूत्र आता कैसे है, मैं बता देता हूँ, समझा देता हूँ, अच्छे से समझ लेना। ये चीज़ कोई नहीं बताएगा आपको, ये चीज़ आपको कहीं यूट्यूब पे भी देखने को नहीं मिलेगी। जो क्लासें चलाते हैं ना उन क्लासों पे भी डायरेक्ट ही आपको डायरेक्ट सूत्र बताया जाएगा कि भाई ये सूत्र होता है कंपाउंड इंटरेस्ट का, इस सूत्र से आपको सोल्व करना। लेकिन ये आता कैसे आखिरकार, उसी कंसेप्ट पे आता है जो मैंने अभी बताया था, है ना। मान लीजिए कोई राशि है पी, प्रिंसिपल अमाउंट है पी, है ना, उस पर आठ परसेंट की ब्याज दर से, ठीक है, आठ परसेंट की वार्षिक ब्याज दर है ना, वार्षिक ब्याज दो वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए मेरे को क्या करना है, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है सर, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना तो कैसे निकालोगे, देखिए इसको कंपाउंड इंटरेस्ट की जगह पे आप क्या कर लीजिए, हाँ कंपाउंड इंटरेस्ट लिख लीजिए, नहीं कंपाउंड इंटरेस्ट की जगह आप कर लीजिए मिश्रधन, चक्रवृद्धि मिश्रधन, ठीक है। अभी बताऊंगा कंपाउंड इंटरेस्ट मिश्रधन कर लीजिए, अभी थोड़ा सा आपको समझ में नहीं आएगा अगर मैं यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि मिश्रधन निकालना है आपको ना, तो कैसे निकालोगे आप, दो वर्ष के लिए है, है ना, और वार्षिक ब्याज दर है, ये बताया हमने आठ परसेंट की वार्षिक ब्याज दर, कुछ भी हो सकती है, सवाल में कुछ भी दे सकता है, दस परसेंट पाँच परसेंट, है ना। और यहाँ पे जो अमाउंट है प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन कितना भी आपको दे सकता है, तो हमने मान लिया पी, है ना, और ये मान लिया मैंने आठ परसेंट और मान लिया दो वर्ष के लिए, ठीक है। तो एक वर्ष में दो वर्ष के लिए है और वार्षिक ब्याज दर है तो एक वर्ष में एक बार ब्याज लग रहा है, ठीक है। तो अभी बताया था मैंने मूलधन इंटू दर, ठीक है, और एक वर्ष में पहले वर्ष के लिए कितना होगा, यहाँ देखिए ये जीरो से एक वर्ष, ठीक है, और एक से दो वर्ष, तो पहले वर्ष पे, पहले वर्ष में ब्याज किस पे लग रहा है, इस पे लग रहा है, इस वाली राशि पे जो मूलधन दिया है ना उस पर, ठीक है। टोटल राशि यही है क्योंकि आपने इतना ही उधार लिया ना, मान लीजिए आपने पाँच सौ लिए, हज़ार लिए, उधार यही लिया तो एक साल में इसी पे ब्याज लगेगा, है ना। तो वार्षिक ब्याज दर है कितनी बार लग रहा है, एक बार, ठीक है, बटा सौ, ये एक हटा दूंगा मैं, एक से गुणा करूंगा तो भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके पहले वर्ष का ब्याज, है ना। ये क्या हो गया, पहले वर्ष का ब्याज हो गया, है ना, पहले वर्ष का ब्याज हो गया। तो अब क्या होगा, देखिए पहले वर्ष का ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज और सरल ब्याज दोनों में बराबर ही होता है ना। यहाँ कंफ्यूज मत होना, चक्रवृद्धि ब्याज हो चाहे सरल ब्याज हो, अगर एक वर्ष के लिए पूछ रहा हो और एक ही ब्याज ब्याज लग रहा हो तो वो दोनों में सेम होगा। अभी देखा ना हमने, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, ये तो हो गया ब्याज, ये क्या हो गया, ब्याज हो गया। अब ब्याज को हम मिश्रधन बनाएंगे तो कैसे करेंगे, ये ब्याज हो गया, ये मूलधन है तो इसको मैंने जोड़ दिया, तो ये क्या हो गया, मिश्रधन हो गया। मिश्रधन हो गया तो अब जैसे एक वर्ष कंप्लीट हुआ तुम्हारी राशि कितनी हो गई, जीरो से एक वर्ष कंप्लीट हो गया तुम्हारी राशि हो गई ये। अब जो ब्याज लगेगा तुम्हारा इस राशि पे लगेगा, टोटल ये राशि है ना, ये राशि टोटल है ना, इस पर ब्याज लगा तो ये हो गया टोटल राशि। अब ब्याज लगेगा दूसरे साल के लिए तो टोटल इस राशि पे लगेगा। तो अब लिख दिया मैंने P into R hundred plus P, ये हो गई टोटल राशि। अब इस पर कितनी परसेंट ब्याज दर से लग रहा है, आठ परसेंट ब्याज दर से, आर अपॉन हंड्रेड। दूसरे साल में कितनी बार लग रहा है, दूसरे साल में भी एक बार लगेगा, एक बार लगते हैं, ठीक है। जीरो से एक साल में एक बार लगा, मतलब पहले साल में एक बार लगा और दूसरे साल में भी दूसरी बार, दूसरे साल में भी एक बार लगा, क्योंकि वार्षिक ब्याज दर है ना, ठीक है। अब कैसे करूँगा मैं इसको, अब इसको सोल्व कर लीजिए ना। तो अब इसको सोल्व करोगे तो क्या आएगा, यहाँ से देखिए क्या आ गया आपके P into R upon hundred का स्क्वायर, ठीक है। क्योंकि इसको मैं इससे गुणा करूँगा तो P तो ये रह गया, आर अपॉन हंड्रेड है ही और आर अपॉन हंड्रेड ये स्क्वायर हो गया, प्लस ये क्या हो गया P into R upon hundred, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा दूसरे साल का ब्याज, ठीक है, दूसरे साल का ब्याज हो गया। अब दूसरे साल का मूलधन निकालना है मेरे को तो कितना होगा, तो जैसे किस पर निकाला था ब्याज हमने, इस राशि पे निकाला था, तो मूलधन तो ये था ना, मिश्रधन निकालना है तो कैसे निकालूंगा, तो दूसरे साल के लिए मूलधन तो ये था ना भाई, इसी राशि पे तो हमने ब्याज निकाला है यहाँ पे, ठीक है, इसी राशि पे ब्याज निकाला ना, इसी राशि पे ब्याज निकाला हमने, ठीक है, इसी राशि पे ब्याज निकाला। तो अब ये जो ब्याज आया मेरा, इसमें क्या कर दूंगा, मूलधन को मैं जोड़ दूंगा तो मेरा मिश्रधन बन जाएगा। देखिए मूलधन को इसमें जोड़िए, P into R upon hundred plus P, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कितना हो गया, ये P into R upon hundred plus P into R upon hundred, यानी कितनी बार हो गया, दो बार हो गया। तो इसको मैं हटा के डायरेक्ट इसको क्या कर सकता हूँ, दो से गुणा कर सकता हूँ, कर सकता हूँ, यहाँ पर प्लस पी में है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने क्या किया, इसमें से पी कॉमन ले लिया, पी कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचा मेरा, देखिए पी कॉमन ले लिया तो एक तो यहाँ बचा, एक प्लस यहाँ कितना बचा दो, यहाँ से पी कॉमन ले लिया तो दो आर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, दो आर अपॉन हंड्रेड प्लस यहाँ कितना बचा, आर अपॉन हंड्रेड का स्क्वायर, आर अपॉन हंड्रेड का स्क्वायर। इसको अच्छे से समझ लो, है ना, कंसेप्ट समझा रहा हूँ, सवाल कैसे करना है अभी इजी तरीका बताऊंगा सवाल करने का, ठीक है। अब ये समझ लो कि ये सूत्र आता कैसे है, ये आ गया। अब यहाँ से देखिए आप, आपने कभी वो पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा, ये चीज़ पढ़ी होगी, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, ठीक है, पढ़ा है। अब यहाँ देखिए, <clears throat> यहाँ मैं एक, एक से गुणा कर दूँ, ठीक है, यहाँ एक से गुणा कर दो कोई फर्क पड़ रहा है ना, नहीं पड़ रहा ना, क्योंकि एक से गुणा तो वैसे ही रहेगी खुद संख्या ना। ये हो गया ना, ये हो गया तुम्हारा ए, है ना, ये हो गया तुम्हारा, ये दो है, यहाँ कीजिए एक, ठीक है, ये हो गया दो प्लस दो, और इसको माना मैंने बी, आर अपॉन हंड्रेड को बी माना, तो बी हो गया, और इंटू एक है यहाँ पे, यहाँ एक लिख लीजिए इंटू एक, है ना, तो एक, एक को क्या माना, ए माना, तो ये हो गया ए, ठीक है, प्लस ये यहाँ स्क्वायर नहीं है ना, ये यहाँ स्क्वायर है, ठीक है, थोड़ा सा गलत हो गया है, इसको सही कर लेना ना, यहाँ स्क्वायर है भाई, है ना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आर अपॉन हंड्रेड को क्या माना मैंने, बी माना ना, तो ये क्या हो गया, बी रख दिया आर अपॉन हंड्रेड की जगह पे, ये हो गया बी स्क्वायर। अब ये बन रहा है ना ए, हाँ एक को एक से गुणा करूँगा मैं, क्या हो गया, स्क्वायर हो गया, स्क्वायर हो गया ना, एक का स्क्वायर करो चाहे क्यूब करो कुछ भी करो, मान तो एक ही आएगा, है ना, तो इसको मैं ए स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो गया, A square plus B square plus two A B, हो गया, हो गया ना ये फॉर्मूला। तो इसको इस तरीके से संक्षिप्त रूप में लिखिए, तो कैसे लिखोगे, बाहर पी है, पी तो रख दिया मैंने, है ना, ए की जगह पर एक है तो एक रख दिया, प्लस बी की जगह पर क्या है, आर अपॉन हंड्रेड का स्क्वायर, ठीक है। अब ये तो हमने लिया था दो वर्षों के लिए ना, और मान लीजिए वो पाँच वर्षों के लिए दे देता, दस वर्षों के लिए दे देता, पंद्रह वर्षों के लिए दे देता, कुछ भी वर्षों के लिए दे देता, तो अपने को पता नहीं ना कितने वर्ष है, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर एन। आ गया फॉर्मूला, आया ना फॉर्मूला ये वाला। देखिए अभी बताया था मैंने कि फॉर्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि मिश्रधन compound amount P one plus R upon hundred की पावर एन, आया ना फॉर्मूला, इस तरीके से आता है ये वाला फॉर्मूला। अब ये क्या है, चक्रवृद्धि मिश्रधन है, ये ब्याज मत समझ लेना इसको, ये मिश्रधन ही तो किया हमने, जो ब्याज आया था जिसमें ये मिश्रधन जोड़ दिया था, मिश्रधन ही है ना, ये मिश्रधन ही। तो अब इसमें से मान लीजिए ब्याज निकालना है अपने को, तो कैसे निकालोगे, ये तो मिश्रधन हो गया, चक्रवृद्धि मिश्रधन, चक्रवृद्धि मिश्रधन हो गया। और चक्रवृद्धि इंटरेस्ट यानी कंपाउंड इंटरेस्ट यानी चक्रवृद्धि ब्याज निकालोगे तो कैसे निकालोगे, मिश्रधन में से मूलधन माइनस कर लोगे तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, ब्याज हो जाएगा। कि भाई मिश्रधन निकालना है तो ब्याज प्लस मूलधन करोगे, है ना। मिश्रधन निकालना है, मिश्रधन, ठीक है, या मिश्रधन, मिश्रधन निकालना है तो ब्याज प्लस मूलधन करोगे, ठीक है। और अगर आपको ये ब्याज निकालना है तो मूलधन को आप इधर ले जाओगे, माइनस में हो जाएगा, ब्याज क्या हो जाएगा आपके, मिश्रधन माइनस मूलधन, यही होगा, ठीक है ना, यही होगा। अब मिश्रधन ये आया आपके, मिश्रधन क्या है आपके, P one plus R upon hundred की पावर एन। मूलधन क्या है, पी है, पी के ऊपर ही तो निकाल रहे हैं, मूलधन पी हो गया। तो ये हो गया तुम्हारा कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। वो जो इतना बताया मैंने वो ओनली समझने के लिए था कि भैया आता कैसे आखिरकार और चक्रवृद्धि ब्याज किस प्रकार से लगता है ना। इसको रटने से काम नहीं चलेगा, थोड़ा सा कंसेप्ट अगर आपको पता होगा तो आप अच्छे से सवाल को, क्वेश्चन को कर पाओगे, ठीक है, ठीक है। और एक और चीज़ मैंने बताई थी कि जो चक्रवृद्धि ब्याज और मिश्र सरल ब्याज है, एक ही वर्ष के लिए दिया हो यानी एक ही बार लग रहा हो उस पर, तो किसी भी राशि पर तो दोनों सेम ही आएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इससे कंसेप्ट बनते हैं एग्जाम में। किससे, जो मैंने बताया है कि भाई चक्रवृद्धि ब्याज और सरल ब्याज एक ही बार लग रहा है किसी राशि पर तो दोनों बराबर होगा, ठीक है। अभी मैंने बताया था कि कैसे होता है बराबर, वो भी बताया था मैंने। अब अपन करते हैं क्वेश्चंस, है ना। ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, इसके तीन कंसेप्ट मैं अभी लेके आया हूँ। तीन तो क्या दो ही कंसेप्ट है, एक में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट याद करनी है इसी प्रकार का, है ना, और दो तीन कंसेप्ट मैं आपको और बता दूंगा जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। <clears throat> देखिए अपने पास क्या है, पाँच हज़ार रुपये पर तीन वर्षों का दस परसेंट वार्षिक दर पर चक्रवृद्धि ब्याज। अपने को क्या करना है, याद करना है। Compound interest on on five hundred at ten percent per annum for three years, ठीक है। तो पी अपना कितना हो गया, पाँच हज़ार। तो चक्रवृद्धि मिश्रधन क्या होगा अपना, चक्रवृद्धि मिश्रधन क्या होगा, पाँच हज़ार पी है ना, अभी बताया था फॉर्मूला, इधर लिख देता हूँ चलो, है ना। चक्रवृद्धि मिश्रधन P one plus R upon hundred की पावर एन। वार्षिक ब्याज दर, यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे देखो आप दर दे रखा है ना, कहीं भी अगर वार्षिक नहीं दिया हो, ओनली दर दिया हो ना, तो भी आपको उसको वार्षिक ही समझना है। जब तक यहाँ पर आपको देनी दे त्रैमासिक है, छः माह है, अगर दर लिखा हो ओनली तो आपको वो वार्षिक ही मानना है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा, ये इंटू रहता है कोष्टक के अंदर, है ना, वन प्लस कितना परसेंट है, टेन परसेंट है, टेन रखा अपॉन हंड्रेड, कितने वर्षों के लिए, तीन वर्षों के लिए, यानी एक वर्ष में वार्षिक ब्याज दर है, एक वर्ष में एक बार लग रहा है, तीन वर्ष में तीन बार लगेगा, ठीक है। इस प्रकार उस प्रकार से भी सोल्व करते हो, कर सकते हो जैसे मैंने अभी बताया था, लेकिन उसमें क्या आप थोड़ा सा गलत करने का चांस रहता है। ये मैंने सूत्र निकाल कर थोड़ा शॉर्ट बना दिया इसको, है ना। <clears throat> ठीक है, अब इसको सोल्व करना, भिन्नों को सोल्व करना मैंने बताया था कि कैसे करते हैं भिन्नों को सोल्व, ठीक है। तो ये कितना हो गया, 110 ऊपर हो गया, 100 नीचे हो गया, तो ये ग्यारह बटा दस हो गया, जीरो से जीरो कट जाएगा, है ना। तो तीन की, इसकी पावर तीन है तो तीन बार गुणा कर दीजिए, ठीक है। ये तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगा, है ना। ये कितना होगा, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस इंटू ग्यारह हासिल की एक, ग्यारह दूनी बाईस, तेईस के तीन हासिल की दो, ग्यारह कम ग्यारह दो तेरह, है ना। और इसको पाँच से गुणा कर लीजिए, पाँच के पाँच, पंद्रह की पाँच हासिल की एक, सोलह की छः हासिल की एक, छः। तो ये कितना आ गया आपके छः हज़ार छः सौ पचपन रुपये। ये क्या है आपके चक्रवृद्धि मिश्रधन आया है ना, क्या है ये चक्रवृद्धि मिश्रधन आया। और मान लीजिए आपसे ब्याज पूछ रहा हो तो क्या है, कैसे करोगे ब्याज, चक्रवृद्धि मिश्रधन में से मूलधन घटा दोगे तो कंपाउंड इंटरेस्ट यानी चक्रवृद्धि ब्याज is equal to ये क्या हो गया आपके मिश्रधन आया। अब इसमें से क्या घटाओगे, तो मूलधन है पाँच हज़ार रुपये घटाओगे, तो घटाओ पाँच हज़ार रुपये, कितना आ रहा है आंसर, आंसर आ रहा है आपके वन सिक्स फाइव सोलह सौ पचपन रुपये, ठीक है। ये हो गया आपके क्वेश्चन सोल्व, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको हम मिटा रहा हूँ कि जिसने नहीं लिखा हो वीडियो को पॉज कर लेना और देख करके लिख लेना, ठीक है ना। अब करते हैं अपन अगला वाला क्वेश्चन, ये वाला ये जो दूसरा क्वेश्चन है ना इसी टाइप का है। अब आपको इसका क्वेश्चन को सोल्व करना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छापना है, ठीक है। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन लेते हैं अपन, किस ब्याज दर से सात हज़ार पाँच सौ रुपये का चक्रवृद्धि मूलधन दो वर्षों में तीस हज़ार रुपये हो जाएगा। At what rate of interest will the compound principal of seven हज़ार फाइव थाउजेंड सेवन हज़ार five hundred amount to thirty thousand in two years, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन सोल्व करते हैं। ये वाला आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में छापना है, आपको खुद करना है ना। ये वाला क्वेश्चन करते हैं अब अपन, हम्म। इसमें क्या पूछा है आपको, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा है। तो कंसेप्ट अपना वही रहेगा, लगाइए सूत्र लगाइए, कंपाउंड अमाउंट, कंपाउंड यानी चक्रवृद्धि मिश्रधन, ठीक है, चक्रवृद्धि मिश्रधन लिख लीजिए। इसको क्या लिखोगे, चक्रवृद्धि मिश्रधन। चक्रवृद्धि मिश्रधन अभी फॉर्मूला निकाला था अपन ने, क्या था, पी, पी यानी प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, सात हज़ार पाँच सौ रुपये है ना, into one plus rate of interest कितनी है पता नहीं सर, याद कर, याद करनी है अपने को ना। टाइम कितना दिया है, दो वर्षों के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दी है, दर है, है ना, तो इसमें अपने को पता नहीं चल रहा है सिक्स मासिक है त्रैमासिक है, तो अपने को क्या करना है, मानना है वार्षिक ही है, ठीक है। तो दो वर्षों में कितनी बार ब्याज लगेगा, दो बार लगेगा, तो दो लगा दिया मैंने, है ना। तो चक्रवृद्धि मिश्रधन है ना, तो चक्रवृद्धि मिश्रधन इसने कितना दिया है, दो वर्षों में चक्रवृद्धि मिश्रधन तीस हज़ार हो जाएगा, ठीक है।
जो मूलधन दिया है वो कितना हो जाएगा दो वर्षों में, तीस हज़ार हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि ये चक्रवृद्धि मिश्रधन हुआ। तो लिखिए आप चक्रवृद्धि मिश्रधन की जगह आप क्या लिख लोगे, इधर लिख लीजिए, चक्रवृद्धि मिश्रधन की जगह आप लिख लोगे तीस हज़ार, ये तीस हज़ार हो गया, ठीक है। अब इसको इधर ले आइए, बटा में जाएगा ये, तो कितनी बार कट रहा है देखिए, पिचहत्तर दूनी डेढ़ सौ और पिचहत्तर चौक तीन सौ, तो चार बार कट रहा है, ठीक है। कैलकुलेशन अगर आपको अच्छे से आती है तो आप सवाल जल्दी जल्दी कर पाओगे। अब देखिए इसकी वैल्यू कितनी आ गई, चार आ गई। One plus R upon hundred का स्क्वायर is equal to चार आ गए, ठीक है। अब इसको क्या करोगे, इधर स्क्वायर है, इधर ले जाओगे तो क्या जाएगा, रूट में जाएगा, रूट में जाएगा, और रूट चार का मान कितना होगा, दो होगा, है ना। स्क्वायर रूट भी मैंने पढ़ा रखा है आप, ठीक है। अब देखिए ये इधर एक है, प्लस में इधर ले जाऊँगा तो क्या होगा, माइनस का होगा, ले जाइए आर अपॉन हंड्रेड, है ना, दो माइनस एक यानी कितना हो गया, एक हो गया, ठीक है। <clears throat> अब क्या है, आर है, आर निकालना है ना अपने को, तो आर is equal to कितना हो गया अपना, हंड्रेड परसेंट, ठीक है, हंड्रेड परसेंट है आर is equal to, ठीक है। बहुत बड़ा अमाउंट है ना, बहुत बड़ा अमाउंट है। आप इसको एक बार क्रॉस चेक करके भी देख सकते हो कि भी हमने सही किया नहीं किया। कैसे करोगे, देखिए आर की वैल्यू ये रखनी है, क्या तीस हज़ार आता है इस, इसका मान रखो, one plus hundred upon hundred square, ठीक है। और इस तरीके का क्वेश्चन आएगा ना, आप गलत कर दोगे, आप सोचोगे यार हंड्रेड परसेंट थोड़ी होगी यार, हंड्रेड परसेंट थोड़ी लग सकती है ब्याज, लेकिन क्वेश्चन में आंसर यही आ रहा है। देखिए इसको अगर सोल्व करोगे तो ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आपको चेक करना है, ये तीस हज़ार आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए हंड्रेड से हंड्रेड कटेगा, एक बार कटेगा, है ना, तो अंदर क्या हो गया, वन प्लस वन हो गया, इधर स्क्वायर है ही, इधर क्या है सात हज़ार पाँच सौ, ये क्या है दो है, दो का स्क्वायर होगा तो चार आएगा, यानी सात हज़ार पाँच सौ को चार से गुणा किया तो कितना आ गया मेरे पास, तीस हज़ार आ गया। तो ये सही है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट देखिए चौक में जाना, आंसर आपको सोल्व करके ही लगाना है ना, यूँ मत सोचना कि हंड्रेड परसेंट है कि नहीं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये क्वेश्चन आपको क्या करना है, आपको खुद करना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर छापना। Thank you.